हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू के कोफ्ते। ये एकदम राजस्थानी स्टाइल से हमने आलू के कोफ्ते बना के रखे हैं। ये अंदर से सॉफ्ट और बाहर से एकदम क्रिस्पी है। तो आप ये एक ट्रिक ज़रूर लगा के देखना कि आपके कोफ्ते एकदम क्रिस्पी बनेंगे। तो मैंने थोड़े ज़्यादा ही कोफ्ते बनाए थे, इसलिए मैंने कम से कम दो किलो आलू लिए हैं। इसको अच्छे से उबाल के और छिलके को हटा के और उसका सारा पानी निकाल के झाड़ के और फिर इसके छिलके हटा के मैंने इसको मैश कर लिया है। तो हमने दो किलो आलू लिए हैं तो उसके हिसाब से हमने एक किलो बेसन लिया है। तो ये एकदम बारीक पिसा हुआ बेसन है। तो इसमें मैंने दो चम्मच नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच हमने अजवाइन डाली है। अजवाइन का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी करके हमें स्मूथ सा बैटर बना के रखना है। तो बैटर हमें न ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए तो न ज़्यादा पतला होना चाहिए, इस तरह का होना चाहिए। देखिए, तो इस तरह का हम बैटर बना के रख लिया है। और इसमें एक ही ट्रिक है कि हमने एक नींबू का रस डाला है। इससे क्या है कि हमारे जो कोफ्ते हैं वो इतने क्रिस्पी बनेंगे। तो आप ये ज़रूर ट्राई करके देखना। और इसमें मैंने चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डाला है। तो ये हमारा ये बैटर बनके तैयार है, इसे हम साइड में रख देंगे। अब हम कढ़ाई लेंगे, इसमें हमने एक चम्मच ऑयल डाला है, ऑयल ज़्यादा नहीं डालना है। और इसमें एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ और एक चम्मच हमने साबुत धनिया को दरदरा सा पीस के इसमें डाल दिया है। और अब इसमें डालेंगे चुटकी भर हींग। तो हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और ये सब चटक गए हैं अच्छे से। तो इसमें हमें कम से कम दस से बारह हरी मिर्च इसमें छोटे टुकड़ों में कट करके डाल देंगे। तो इसकी थोड़ी सी सिकाई हो जाए तब इसमें हम डालेंगे काजू। तो मैंने कम से कम पंद्रह बीस काजू को दरदरा सा पीस के डाल दिया है। तो इसका थोड़ा कच्चापन निकल जाए तो फिर इसमें डालेंगे किशमिश। तो किशमिश भी मैंने उतने ही लिए हैं। आप ये जो ड्राई फ्रूट है अपने हिसाब से ले सकते हैं, कम ज़्यादा। तो इससे क्या है कि हमारे कोफ्ते अच्छे बनते हैं, ज़रूर डालना। और इसमें हम डालेंगे नमक। तो मैंने दो चम्मच नमक डाला है, एक चम्मच हल्दी पाउडर और दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाली है। और इसमें एक चम्मच गरम मसाला डाला है। और आप इसे थोड़ा जैसे आपको तीखा कैसा पसंद है उसके हिसाब से आप डाल सकते हैं। मसाला अच्छे से सिक चुका है। अब इसमें जो आलू मैंने मैश करके रखे थे वो इसमें डाल देंगे। और गैस का फ्लेम हमें एक बार मीडियम ही रखना है कि ये अच्छे से मसाले में लिपट जाए ये आलू। और इसे कम से कम दस से एक मिनट सिकाई करते रहना है कि आलू अच्छे से सिक जाए। तो लास्ट में ये कढ़ाई छोड़ने लग जाएगा तो समझ लेना कि मसाला सिक के तैयार है। और इसमें हमने एक नींबू का रस डाला है। आप इसमें आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन आप ये नींबू का रस डालेंगे तो इससे कोफ्ते बड़े टेस्टी लगेंगे।
और मैंने इसमें कच्चा धनिया भी डाला है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, एकदम क्रंच हमारे कोफ्ते बन के तैयार होंगे। और इसे बड़े बर्तन में डाल के और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है। तो ठंडा होगा तब थोड़ा सा ये टाइट भी हो जाएगा ये मसाला। तो हाथ में हमने ऑयल लगा लिया है। ऑयल लगाने के बाद नींबू के आकार के हमें ये रोल बनाने हैं। ये जो बॉल्स बनाएँगे ये इस तरह से अगर हाथ में ऑयल लगा के बनाएँगे तो हाथ के बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा और आसान से एकदम बन जाएगा। तो मैंने ये छः बॉल्स बना के रखी है और ये देखिए बैटर को भी 10-15 मिनट हो चुके हैं, एकदम एकदम कन एकदम अच्छे से भीग चुके हैं। तो अब ये जो हमने बॉल्स बनाई थी वो इसके अंदर डाल देंगे और ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसका गैस का फ्लेम हमें मीडियम में ही रखना है और ये एक एक रोल जो बेसन में लपेट के इसमें डालेंगे। देखिए तो मेरे से ये छः ही कोफ्ते हैंडल हो रहे थे तो मैंने छः ही डाले हैं। आपसे जितने भी हैंडल होते हैं आप उस तरह से आप डाल सकते हैं इस ऑयल में। और इसे कम से कम सात आठ मिनट लगती है क्रिस्पी होने के लिए। गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है। और ये देखिए हमारे आलू के कोफ्ते इतने टेस्टी से बनके तैयार हो गए हैं, अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी। तो दोस्तों आपको हमारा ये कोफ्ते का वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट करना। जो हमारे चैनल पे नए नए हैं, जो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हमें आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। Thank you, bye bye.